तब यीशु को ले गए और वह अपना क्रूस उठाए हुए उस स्थान तक बाहर गया जो खोपड़ी का स्थान कहलाता है और इब्रानी में गुलगुता। यीशु मसीह को पकड़ने के बाद सारी सुनवाई होती हैं। सुनवाई एक जगह नहीं होती हैं, विभिन्न जगहों पर होते हैं। यीशु मसीह को वैसे गतसमनी के बाग में पकड़ लेते हैं, वहां से सत्तर सदस्यों की एक महासभा में लेकर जाते हैं, जहां याजकों ने, प्रधानों ने, मंदिर के सरदारों ने, फरीसियों ने, यहूदियों ने मिलकर जांच की है। उनमें सबसे बढ़कर अन्ना और कैफा जो प्रधान याजक थे, उनके सामने सुनवाई होती है। वहां से यीशु मसीह को पिलातुस के पास लेकर आते हैं। पिलातुस हेरोदस के पास भेजते हैं और हेरोदस वापस पिलातुस के पास भेजते हैं। हमारी कल की ध्यानांश में देखा है, पिलातुस के सामने एक अंतिम सुनवाई होती है। तीन बार पिलातुस ने चाहा है यहूदियों को समझाए, याजकों को समझाए, प्रधानों को समझाए कि यीशु मसीह में कोई दोष नहीं है, वो निर्दोष हैं, उन्हें बरी कर देना चाहिए। परंतु किसी ने भी उनकी ना सुनी। उन्होंने अंत में एक धमकी दिया है, अगर तुम हमें न्याय नहीं करोगे, हमारी मांग पूरी नहीं करोगे, हम सम्राट कैसर के पास जाएंगे। जिसके बाद पिलातुस को मजबूरन यीशु मसीह को उनके हाथों में सौंपना पड़ा। हमने इन बातों को यूहन्ना का सुसमाचार से कल पूरी तरह ध्यान किया था। हमने जब मरकुस में देखा है, लूका में देखा है, यहूदियों की अपनी इच्छा के अनुसार यीशु मसीह को समर्पण करने से पहले पिलातुस की पत्नी उनके पास खबर भिजवाती हैं, ये बेकसूर हैं, इनके विषय में कोई ऐसे निर्णय ना लेना, क्योंकि मुझे परमेश्वर की ओर से एक दर्शन मिले हैं और इस दर्शन के कारण मैंने बहुत दुख उठाया है। यही कारण था पिलातुस ने अपने हाथ धो लिया है और कहा है कि यीशु के लहू में मेरा कोई हाथ नहीं है। वचन में आगे बढ़ते हैं, यूहन्ना का सुसमाचार उन्नीसवां अध्याय अठारह वचन से पढ़ेंगे। वहां उन्होंने उसे और उसके साथ दो और मनुष्यों को क्रूस पर चढ़ाया, एक को इधर और एक को उधर, और बीच में यीशु को। और पिलातुस ने एक दोष पत्र लिखकर क्रूस पर लगा दिया और उसमें यह लिखा हुआ था, यीशु नासरी यहूदियों का राजा है। यह दोष पत्र बहुत यहूदियों ने पढ़ा, क्योंकि वह स्थान जहां यीशु क्रूस पर चढ़ाया गया था नगर के पास था, और पत्र इब्रानी और लतीनी और यूनानी में लिखा हुआ था। तब यहूदियों के महायाजकों ने पिलातुस से कहा, यहूदियों का राजा मत लिख, परंतु यह कि उसने कहा, मैं यहूदियों का राजा हूं। पिलातुस ने उत्तर दिया कि मैंने जो लिख दिया वह लिख दिया है। अगर किसी को सलीब के ऊपर मारे जाने की सजा सुनाई जाती है, उनका दोष पत्र भी उस सलीब के ऊपर लिखा जाता है। और पिलातुस ने जब यीशु मसीह की दोष पत्र लिखा था, उस दोष पत्र के ऊपर लिखा हुआ है, यीशु यहूदियों का राजा है।
यहूदी जब पिलातुस के पास आकर यीशु के पर आरोप लगाते हैं कि वह अपने आप को यहूदियों का राजा कहलाता है, तब पिलातुस ने यहूदियों से कहा था, यह तुम्हारा राजा है, क्या तुम तुम्हारे राजा को सलीब के ऊपर चढ़ाओगे? इस पर उन्होंने कहा, वो हमारा राजा नहीं है, वो कहता है कि हमारा राजा है। सुनवाई के समय जो बात पिलातुस के मन में बैठे हुए थी, उसी बात को उन्होंने लिख दिया है कि यीशु मसीह यहूदियों का राजा है। अर्थात उस मार्ग से जाते हुए जिस किसी ने भी यीशु मसीह को सलीब पर देखा है या उन्हें अपनी सलीब उठाकर गुलगुता तक जाते समय देखा है, हर व्यक्ति ने पढ़ा है, क्योंकि तीन भाषाओं में इसको लिखा गया था और लिखा हुआ था यहूदियों का राजा है। तो सभी को लगता है यहूदियों का राजा को प्रजा ने सलीब पर चढ़ा दिया है। इस पर यहूदियों के महायाजकों ने आकर पिलातुस से कहा, आपने जो लिखा है वो गलत है, उसे बदलना पड़ेगा। आप ऐसा लिखिए कि यीशु कहता है मैं यहूदियों का राजा हूं। इनकी मांग के उत्तर को पिलातुस ने एक शब्द में कह दिया, मैंने जो लिखा बस लिख दिया है। तेईसवें वचन में, जब सिपाही यीशु को क्रूस पर चढ़ा चुके तो उसके कपड़े लेकर चार भाग किए, हर सिपाही के लिए एक भाग, और कुर्ता भी लिया। और कुर्ता बिन सियोन ऊपर से नीचे तो बुना हुआ था, इसलिए उन्होंने आपस में कहा, हम इसको ना फाड़े, परंतु इस पर चिट्ठी डालें कि वह किसका होगा। ये इसलिए हुआ कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो कि उन्होंने मेरे कपड़े आपस में बांट लिए और मेरे वस्त्र पर चिट्ठी डाली। सो सिपाहियों ने ऐसा ही किया। यीशु मसीह के वस्त्र के विषय में भी भविष्यवाणी की गई थी। वस्त्रों के विषय में भविष्यवाणी थी कि उनके वस्त्रों को बांट लिया जाएगा और इसके साथ ही साथ उनके वस्त्रों के लिए चिट्ठी डाली जाएगी, जिसके नाम पर वो निकलेगा और उससे ले लेगा। और ये भविष्यवाणी भी पूरी हो गई है। परंतु यीशु ने क्रूस के पास उसकी माता और उसकी माता की बहन मरियम, क्लेफस की पत्नी और मरियम मगदलीनी खड़ी थी। यीशु मसीह ने देखा क्रूस के करीब थोड़ी दूर में यीशु की माता थी और उनकी बहन एक और मरियम थी और क्लेफस की पत्नी थी और एक और मरियम जो मगदलीनी थी। ये चारों वहां पर खड़े थे। यीशु ने अपनी माता और उस चेले को जिससे वो प्रेम रखता था पास खड़े देखा, अपनी माता से कहा, हे नारी, देख, ये तेरा पुत्र है। तब उस चेले से कहा, ये तेरी माता है। और उसी समय से वह चेला उसे अपने घर ले गया। सलीब की ऊपर जाते हैं। इतनी दर्दनाक स्थिति में भी यीशु मसीह अपनी जिम्मेदारियों को भूले नहीं हैं। अपनी अंतिम पलों में माँ की जिम्मेदारी एक वफादार और एक जिम्मेदार यीशु मसीह का चेला यूहन्ना के हाथों में सौंप देते हैं। उनसे कहते हैं, यूहन्ना, आज से मेरी माँ तुम्हारी माँ है। और अपनी माँ की ओर देखकर कहते हैं, हे नारी, ये तुम्हारा बेटा है।
पवित्र शास्त्र को जानने वाले हर एक व्यक्ति इन सात बातों को जानते हैं जो यीशु मसीह ने अपने क्रूस के ऊपर अंतिम समय में कही थी। उनमें से सर्वप्रथम बात है, हे पिता, इन्हें क्षमा कर दो क्योंकि नहीं जानते हैं ये क्या कह रहे हैं। दूसरी बात में यीशु मसीह के साथ में दो और अपराधी सलीब पर चढ़ाए गए थे। उनमें से एक ने कहा, जब तू अपने राज्य के साथ आएगा मुझे स्मरण करना। तो यीशु ने उससे कहा, तू आज ही मेरे साथ स्वर्गलोक में रहेगा। उसके बाद अभी हमने सुना है यीशु मसीह अपनी माँ से कहते हैं और यूहन्ना से कहते हैं, अब से तुम्हारा देखभाल यूहन्ना करेगा, यूहन्ना अब से तुम्हारी माँ ये है। उसके बाद यीशु मसीह ने बड़े शब्द में कहा है, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, क्यों तूने मेरा हाथ छोड़ दिया है। उसके बाद यीशु ने कहा है, मुझे प्यास लगी है। छठवां शब्द में यीशु मसीह ने कहा, समाप्त हो गया है, पूरा हो चुका है। अंत में यीशु मसीह ने अपनी आत्मा को पिता के हाथ में देते कहा, हे पिता, मैं अपनी आत्मा तेरे हाथ में देता हूँ। कुल मिलाकर यीशु मसीह ने सात ही शब्द वहां पर कहे थे। इसके आगे उन्होंने कुछ नहीं कहा था। चलते वचन में फिर से एक बार। इसके बाद यीशु ने यह जानकर कि अब सब कुछ हो चुका, इसलिए कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो, उन्होंने कहा, मैं प्यासा हूं। वहां एक सिरके से भरा हुआ बर्तन धरा था। सो उन्होंने सिरके में भिगोए हुए एक स्पंज लिया जिसे जुफे पर रखकर उसके मुंह पर लगाया। जब यीशु मसीह ने वो सिरका लिया तो कहा, पूरा हुआ, और सिर झुकाकर प्राण त्याग दिया। यहां तक यीशु मसीह की मृत्यु हो जाती है। यीशु मसीह की समाधि के पास हम लोग कल जाएंगे। आज के ध्यान को पर समाप्त करेंगे। हमारे मनन के लिए, हमारे ध्यान के लिए, और हमारे ध्यान उस सलीब की ओर हो, इसलिए हम एक और बार प्रभु यीशु मसीह को स्मरण करेंगे, उनकी दर्दनाक यात्रा को स्मरण करेंगे। जितनी पीड़ा और दर्द उन्होंने उठाया है, जितनी अपमान और जितनी निंदा को उन्होंने सहा है, इस सब के कारण एक बार सोचेंगे, प्रभु यीशु मसीह को स्वर्गलोक छोड़कर धरती पर आने की क्या जरूरत थी? धरती पर एक मनुष्य का रूप धारण करने की क्या जरूरत थी? मनुष्य का रूप धारण किया, अपनी प्राण को जोखिम में डालते हुए यहाँ पर एक जीवन बिताने की क्या जरूरत थी? हेरोदस के हाथों से बचाने के लिए उनके माता और पिता उन्हें लेकर मिस्र देश में क्यों भागना पड़ा? कुछ वर्षों के बाद वहां से फिर लौट कर नासरत में आना पड़ा। सेवकाई के दौरान कई सारे विरोध, यहाँ तक कि कभी-कभी अपने घर से विरोध भी आ गया था। यीशु मसीह को अपने गांव में, अपने नगर में किसी ने विश्वास नहीं किया, इसलिए उन्होंने कहा था, कोई भी भविष्यद्वक्ता अपने स्वग्राम से अधिक कहीं पर निरादर नहीं होता है। अपनी सेवकाई के पूरे जीवन में साढ़े तीन साल यीशु मसीह ने अनगिनत दफा फरीसियों का, यहूदियों का, याजकों का, प्रधानों का, महायाजकों का, मंदिर के सरदारों का, कई सारे लोगों का विरोध का सामना किया है। बहुत से अपमान की बातें उनके बारे में कही गई थी। उनके सामने आते हैं, उनको रोकते हैं, उनके कामों में बाधा डालते हैं। कुछ ऐसा वक्त भी था यीशु मसीह को पत्थर से मारना चाहते थे, उसका भी यीशु मसीह ने सामना किया है।
शैतान ने परीक्षा किया था, उसका भी सामना किया है। अन्ना ने, कैफा ने, हेरोदस ने, याजकों ने, महायाजकों ने, यहूदियों ने, प्रजा ने, पिलातुस ने, सब लोगों ने यीशु मसीह की परीक्षा की। सबके सामने खड़ा रहना पड़ा। एक गुनाहगार की तरह, एक अपराधी की तरह सांकलों से बांधे गए थे। अदालत में पेश किया गया था। राजा के सामने खड़ा होना पड़ा, अधिकारियों के सामने खड़ा होना पड़ा। अपनी सफाई के लिए समय दिया गया था, उनको सफाई देना पड़ा था। लेकिन यीशु मसीह ने एक शब्द भी अपने सफाई में कुछ नहीं कहा है। मौन होकर सलीब तक जाते हैं। सलीब की यात्रा में अपमान होती है, निंदा होती है, कपड़े बांट लेते हैं, चीटी डालते हैं, उनकी दाढ़ी को खींचते हैं, उनके मुंह पर मारते हैं, थूकते हैं, आंखों पर पट्टी बांधते हैं, बैंजनी वस्त्र अर्धाधिक बागा पहनाते हैं, राजा सलाम बोलकर, प्रणाम बोलकर उनका अपमान करते हैं, टट्टों में उड़ाते हैं, उनचालीस बार चाबुक से मारते हैं, सिर के ऊपर कांटों का मुकुट रखा गया है, सरखंडे से मारा गया है, उनके प्यास लगने पर सिरका पिलाया था। अंतिम समय में भी यीशु मसीह को बुरी तरह से उन्होंने अपमान किया था। बड़ी दर्द के साथ, बड़ी पीड़ा के साथ, बड़ी वेदना के साथ में यीशु मसीह को सलीब तक जाना पड़ा। ये सब यीशु मसीह ने क्यों किया है? क्योंकि यीशु मसीह आपसे और मुझसे प्यार करते हैं। हम सबके खातिर यीशु मसीह कुर्बान हो गए। व्यवस्था की एक मांग थी, एक निर्दोष, एक निष्पापी को हमारे खातिर, सारी मानव जाति के खातिर अपने आप को कुर्बान करना पड़ेगा। उनके लहू से हमारे पाप धोए जाते हैं, शुद्ध किए जाते हैं, हमारे अपराध क्षमा किया जाते हैं। उनके क्रूस उठाने से, उनके दुख उठाने से, उनके मृत्यु से हमारा छुटकारा होता है। इसलिए यीशु मसीह हमसे प्यार करते हुए इस संसार में आए हैं, अपने आप को कुर्बान कर दिए हैं। एक ऊंचे शब्द में यीशु मसीह ने कहा, समाप्त हो चुका है, पूरा हो चुका है। उसके बाद पिता से कहा, हे पिता, मैं अपनी आत्मा तेरे हाथ में देता हूँ। आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक सुन रहे हमारे प्रिय श्रोताओं, परमेश्वर के प्रिय भक्तगणों, यीशु मसीह कब्र में से बाहर निकलाते हैं, वे जी उठते हैं, स्वर्ग की ओर गए हैं। जाते समय उन्होंने वचन दिया था, मैं जल्दी वापस लौट कर आऊँगा, और जब लौट कर आएंगे, उनके लिए जो कोई भी सिद्ध है उन सबको अपने साथ में अपने पिता के घर पर अर्थात स्वर्गलोक में लेकर जाएंगे। वो यीशु मसीह बहुत जल्द आ रहे हैं। हमारी दुआएं, हमारी कामना आपके विषय में इस प्रकार से कि आप भी हमारे साथ में उस स्वर्गराज में शामिल हों, उस प्रभु के घर में प्रवेश करें। ऐसी योग्यता प्रभु आपका प्रदान करें। हमारी इसी दुआ और कामना के साथ आज के ध्यान के पर समाप्त करते हैं। आप सुनते रहिए, सुनाते रहिए आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक। कल फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए। God bless you.